हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल The spice clinic में। आज हम बनाने जा रहे हैं झटपट बनने वाला roohafza. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो एक सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। सबसे पहले मैंने एक पतीले में डेढ़ कप पानी ले लिया है। मैंने ये वाला कप लिया है, आप अपने हिसाब से कटोरी या कप कुछ भी ले सकते हैं। सारी मेजरमेंट उसी कप या कटोरी से करें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो कप चीनी। मैंने उसी कप से माप कर ये चीनी रखी है। चीनी डालने के बाद इसको एक बार चला दें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए गैस पर चलने दें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे half teaspoon citric acid. Citric acid हर जगह इजीली अवेलेबल है, किसी भी आप ग्रॉसरी शॉप से सिट्रिक एसिड लेके आ सकते हैं। सिट्रिक एसिड डालने से ये आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसके बाद इसको धीरे धीरे हिलाना शुरू करें। इसको हिलाना इसलिए ज़रूरी है ताकि चीनी तली पे ना बैठ जाए और नीचे से जलने ना लगे। देखिए ये धीरे धीरे उबलना शुरू हो रहा है। इसको बीच बीच में चलाते रहें जब तक कि इसमें पूरी तरह से उबाला आना ना लगे। हमारी चाशनी उबलकर तैयार हो गई है। दूसरी तरफ मैंने एक तरफ एक पैन में एक कप पानी उबाल लिया था। अब हम धीरे धीरे करके इसमें पानी मिलाना शुरू करेंगे। ये एक कप पानी है, इसको एक एक चम्मच करके धीरे धीरे इसमें मिलाते जाएं। हमारी चाशनी गर्म है और हम इसमें गर्म पानी ही मिला रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका क्या फ़ायदा होगा। इसको मिलाने से हमारी चाशनी बहुत ही मुलायम हो जाएगी और roohafza बहुत ही बढ़िया बनेगा।
देखिए मैंने आंच धीमी कर दी है और इसको हम धीरे धीरे करके पानी मिलाते जाएंगे जब तक कि पूरा पानी इसके अंदर चला ना जाए। ध्यान रखें इसको एक साथ नहीं डालना है, एक एक चम्मच करके ही इसमें मिक्स करना है। इस तरह धीरे धीरे करके पूरा पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया है और हमारी चाशनी भी थोड़ी ठंडी हो गई है। इससे ये चाशनी बहुत ही मुलायम हो जाएगी और इसमें क्रिस्टल्स नहीं बनेंगे। अब इसमें हम मिलाएंगे दो कटोरी चीनी। चीनी मैंने उसी कप से माप कर ली थी और हम अब इसको दोबारा से पकाना शुरू करेंगे। roohafza हर घर में बहुत ही पॉपुलर है और आज हम इसको बहुत ही झटपट बनाकर तैयार करेंगे। हर एक घर में roohafza तो आपको गर्मियों में ज़रूर मिल ही जाएगी। देखिए ये धीरे धीरे दोबारा से इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि पूरी शुगर इसमें डिज़ोल्व ना हो जाए। इस प्रोसेस में मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगेंगे। देखिए हमारी चाशनी में उबाला आने लग गया है। अब हम इसे तीन से चार मिनट और पकाना है। हमारी चाशनी लगभग तैयार है। अब हम इसके अंदर मिलाएंगे रेड फूड कलर। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें वन टीस्पून रेड कलर मिला दिया है। रेड कलर की मात्रा कम या ज़्यादा हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि आपका कलर कितना डीप है। कलर मिलाने के बाद मैंने इसकी गैस ऑफ कर दी है। अब हम इसमें मिलाएंगे रोज़ एसेंस। मैंने ये वाला यूज़ करा है, आपके पास जो अवेलेबल हो वो यूज़ करो। एक चम्मच रोज़ एसेंस मिला दिया है और इसको इसमें चलाकर मिक्स कर दिया है। अब हम लेंगे केवड़ा एसेंस। केवड़ा एसेंस को डालते हुए बहुत ही ध्यान रखना है, क्योंकि अगर इसकी क्वांटिटी ज़रा से भी ज़्यादा हो गई तो इसमें कड़वापन आ जाएगा। देखिए ये मुश्किल से दो से तीन बूंद हैं, बस इतना ही मिलाना है।
इसको मिलाकर हमें इसको अच्छे से चला देना है। लीजिए, हमारा roohafza तैयार हो गया है। इसकी ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जब आप बंद करें। इसको हमें गाढ़ा करके बंद नहीं करना है, क्योंकि जब हम इसको ठंडा करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली गाढ़ा हो जाएगा। आधा घंटा हो चुका है, मैं आपको दिखाती हूँ इसकी ये कंसिस्टेंसी हो गई है। लग रहा है ना बिल्कुल roohafza. और यकीन मानिए ये बिल्कुल, इसका टेस्ट भी बिल्कुल roohafza के जैसा होता है। बहुत ही सस्ता, बहुत ही कम सामग्री में ये तैयार हो जाता है। अब हम इसे बॉटल में भर लेते हैं। मेरे पास एक खाली बॉटल थी roohafza की, मैं इसको उसी में डाल लेती हूँ। आप भी किसी क्लीन बॉटल में उसको पहले ड्राई कर लें अच्छे से, फिर उसके अंदर भर लें। ये छः महीने तक भी ख़राब नहीं होता, ना ही इसमें क्रिस्टल जम, जमते हैं। और इसमें क्रिस्टल नहीं जमने का कारण यही है जो हमने इसको बनाने की टेक्निक यूज़ करी है। अगर आपको, आप इसी टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करके बनाएंगे तो आपका ये roohafza बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, ना ही इसमें बिल्कुल भी चीनी जमेगी। तो लीजिए, हमारा roohafza हो गया है तैयार। अब हम मैं इसको आपको एक ड्रिंक बना के दिखाती हूँ। मैंने एक स्लाइस नींबू का ले लिया है, थोड़ा सा पुदीना डालना है क्योंकि गर्मी है तो पुदीना बहुत ही रिफ़्रेशिंग होता है। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा roohafza. Roohafza डालने के बाद हम इसमें ठंडा पानी मिक्स करेंगे। चाहे तो आप इसको दूध के साथ भी बना सकते हैं, बच्चों को वो बहुत ही पसंद आता है, मेरा भी पर्सनल फेवरेट है। अब मैं इसमें डालूँगी आइस क्यूब्स और थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है मैंने, इससे इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आएगा। अब इसमें डाल दिए हैं आइस क्यूब्स। गर्मी है तो ये ठंडा ही अच्छा लगता है। आइस क्यूब्स डालकर इसको मिक्स कर लिया है। लीजिए, आपका बहुत ही बेहतरीन ड्रिंक तैयार है। इसे ज़रूर बनाकर देखिए, ये बहुत ही बढ़िया बनता है और इसकी लागत भी बहुत ही कम आती है। मैंने इसको एक नींबू के स्लाइस से डेकोरेट कर दिया है। थोड़ा सा धन, धनिया नहीं, पुदीना पुदीना लगा दिया है। डेकोरेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो लीजिए जी, आपका बहुत ही बढ़िया ड्रिंक तैयार हो गया है। इसे ज़रूर बनाकर देखें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसको ज़रूर एक लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन जल्दी ही मिलती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।